Hello friends, know economics dot in में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे World Bank द्वारा रिसेंटली जारी Human Capital Index के बारे में। जानेंगे कि Human Capital Index क्या है और इसे कैसे तैयार किया जाता है और इसकी रैंकिंग के क्या मायने हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे मेरा अनुरोध है कि आप चैनल को जब सब्सक्राइब करते हैं तो बेल आइकन को भी क्लिक कर दें, जिससे कि आपको मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं तो आपको स्क्रीन में वो दिखाई दे। चलिए अब सबसे पहले समझते हैं कि capital क्या है, उसके बाद हम समझेंगे कि Human Capital का क्या मतलब है। तो दोस्तों, टिपिकली Economics में capital का मतलब हर उस टेंजिबल या इनटेंजिबल ह्यूमन एसेट से होता है, मानव निर्मित पूंजी से होता है, जिसका इस्तेमाल आर्थिक रूप से उत्पादन कार्यों में या ऐसे कामों में इस्तेमाल किया जाता है जो आर्थिक रूप से उपयोगी हों। या हम सीधे-सीधे कह सकते हैं कि हर वो छुई जा सकने वाली या नहीं भी छुई जा सकने वाली संपत्ति जिसका इस्तेमाल उत्पादन प्रक्रिया के दौरान किया जाता है, वह पूंजी है, capital है। अब सवाल उठता है कि क्या इंसान भी या कहें कि ह्यूमन भी एक capital है, क्योंकि उसका इस्तेमाल भी उत्पादन प्रक्रिया में एक इनपुट के रूप में किया जाता है। हम जानते हैं कि उत्पादन प्रक्रिया के दौरान इंसान को एज अ लेबर इनपुट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। अगर ऐसा है तो क्या हर ह्यूमन जो प्रोडक्शन प्रोसेस के दौरान लेबर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, क्या एक Human Capital है? तो दोस्तों, टेक्निकली इसका जवाब है हाँ। हर ह्यूमन जो लेबर फोर्स का हिस्सा है देश के लिए एक Human Capital है। और Human Capital Index हमें यह बतलाता है कि देश में मौजूद Human Capital का पोटेंशियल क्या है, ये कितना उत्पादक है और वह मानव के उत्पादक होने की पूर्ण क्षमता का कितना इस्तेमाल कर पाता है। दोस्तों, इसे हम आगे समझेंगे जब हम Human Capital Index की बात करेंगे। चलिए अभी देखते हैं कि Human Capital को किस तरह से डिफाइन किया जा सकता है। तो दोस्तों, Human Capital किसी इंसान या लोगों के समूह या दिए गए आबादी द्वारा धारित वह अमूर्त या ना छुई जा सकने वाली संपत्ति है जो किसी देश या संस्था को उसके आर्थिक लक्ष्यों को हासिल करने में मदद करता है। इंसान द्वारा धारित या पोजेस की जाने वाली ये संपत्ति असल में व्यक्ति की प्रतिभा, उसका ज्ञान, उसका स्किल, एक्सपीरियंस, बुद्धिमत्ता, ट्रेनिंग, निर्णय लेने की क्षमता, शिक्षा और स्वास्थ्य इत्यादि फैक्टर्स पर निर्भर करता है। यानी हम कह सकते हैं कि Human Capital का संबंध इन तमाम चीज़ों से सीधे तौर पर होता है। ये तमाम चीज़ें देश के Human Capital की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं।
दोस्तों, अब जब हम ह्यूमन रिसोर्स कहते हैं तो इसका सीधा सीधा मतलब देश में मौजूद अति गुणवत्ता वाले human capital की संख्या से होता है। जैसे किसी कंपनी के ह्यूमन रिसोर्स विभाग का काम होता है कंपनी के लिए हाई क्वालिफाइड, स्किल्ड, ट्रेंड और हेल्दी लेबर फोर्स का रिक्रूटमेंट करना, जो कंपनी के इकोनॉमिक गोल को पूरा करने में कंपनी की सहायता करें। दोस्तों, मेरे ख्याल से हमने human capital और ह्यूमन रिसोर्स का क्या मतलब है उसे समझ लिया है। चलिए अब बात करते हैं World Bank के Human Capital Index के बारे में और जानते हैं कि Human Capital Index क्या है, इसे कैसे तैयार किया जाता है और इस इंडेक्स के वेरियस रैंकिंग के मायने क्या हैं। तो दोस्तों, human capital index World Bank द्वारा तैयार एक अंतर्राष्ट्रीय मैट्रिक है, या कहें कि Human Capital Index मानव की क्षमता को मापने वाला एक मानक है, जो इस बात का अध्ययन करता है कि एक बच्चा जो आज पैदा हुआ है वह अपने 18वें जन्मदिन तक अपनी उत्पादकता की पूर्ण क्षमता के कितने हिस्से को हासिल कर सकता है। यानी अगर देश की HCI ranking 0.7 है तो इसका मतलब है कि देश में आज जो बच्चा पैदा होता है वह अपने 18वें जन्मदिन तक यह उम्मीद कर सकता है कि वह अपनी पूर्ण क्षमता का 70% उत्पादक होगा। इसका मतलब यह भी होगा कि वह अपनी पूर्ण क्षमता के मुकाबले 30% कम प्रदर्शन कर रहा होगा। दोस्तों, Human Capital Index छह कंपोनेंट का एग्रीगेट होता है जो मुख्य रूप से तीन बातों पर निर्भर करते हैं। पहला, बच्चे का सर्वाइवल, दूसरा health और तीसरा शिक्षा। किसी देश का Human Capital Score निकालने के लिए इन्हीं तीन बातों का पता लगाया जाता है, जिसके लिए छह कंपोनेंट्स या कहें कि इंडिकेटर्स का इस्तेमाल किया जाता है कि इन छह इंडिकेटर्स या कंपोनेंट में देश का प्रदर्शन कैसा है। जिसमें पहला कंपोनेंट है child survival. Child survival component हमें बतलाता है कि हर एक हज़ार लाइव बर्थ या नए बच्चों में कितने बच्चे ऐसे हैं जो पाँच साल की उम्र तक सर्वाइव कर पाते हैं। अगला कंपोनेंट है expected year of school. Expected year of school हमें बतलाता है कि एक बच्चा जो आज देश में पैदा होता है वह 18 साल का होने तक कितने साल स्कूल में बिताने की उम्मीद कर सकता है। वहीं तीसरा इंडिकेटर है harmonise test score. Harmonise test score देश में क्वालिटी ऑफ स्कूल education को बतलाता है, जो दुनिया भर के शिक्षा की गुणवत्ता पर किए गए स्टडी और प्रोग्राम्स के डेटा सेट पर आधारित होता है। हार्मोनाइज टेस्ट स्कोर 300 से 625 के बीच होता है। 300 का मतलब सबसे खराब क्वालिटी ऑफ education और 625 स्कोर का मतलब है एडवांस क्वालिटी ऑफ education.
नेक्स्ट इंडिकेटर है learning adjusted year of schooling. Learning adjusted year of schooling हमें बतलाता है कि देश में स्कूली शिक्षा की वजह से एक व्यक्ति कितना ज्ञान और कौशल प्राप्त कर सकता है, जो मानव पूंजी के लिए जरूरी है। एल ए वाई एस असल में उस रियलिटी को रिफ्लेक्ट करता है कि बच्चे स्कूल में कितना सीखते हैं, कितना लर्निंग करते हैं। असल में learning adjusted year of schooling, expected year of schooling और हार्मोनाइज्ड टेस्ट स्कोर का कॉम्बिनेशन है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट कंपोनेंट है adult survival. Adult survival rate हमें यह बतलाता है कि देश में 15 से 60 साल के व्यक्तियों के बीच मोर्टेलिटी कितनी है, यानी 15 साल पूरा करने के बाद कितने प्रतिशत लोग 60 साल की उम्र तक जीवित रह पाते हैं। इसे भी पर थाउजेंड में निकाला जाता है। अब आखिरी इंडिकेटर है हेल्दी ग्रोथ या नॉट स्टंटेड रेट, जो हमें यह बतलाता है कि बच्चों का संपूर्ण शारीरिक और मानसिक विकास हो रहा है कि नहीं। क्या बच्चे मालन्यूट्रिश्ड हैं, क्या ये कुपोषित हैं, उनका विकास रुक गया है या धीमा विकास हो रहा है। दोस्तों, World Bank का Human Capital Index इन छह कंपोनेंट्स में प्राप्त स्कोर के आधार पर तैयार किया जाता है। World Bank ने 2018 से Human Capital Index जारी करना शुरू किया था। इंडेक्स का स्कोर जीरो से एक के बीच होता है। जीरो का मतलब सबसे खराब स्थिति से है, जबकि एक का मतलब सबसे बेहतरीन स्थिति से होता है। अलग-अलग देशों द्वारा जीरो से एक के बीच स्कोर करने को छह कैटेगरीज में यहाँ पर बांटा गया है और इसे अलग-अलग कलर से यहाँ पर दिखलाया गया है। जीरो से 0.40 तक स्कोर करने वाला देश सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला देश कहा जाता है, जिसे डार्क येलो कलर में दिखलाया गया है। इसमें करीब 24 देश शामिल हैं। 0.40 से 0.50 तक स्कोर करने वाले देशों को लाइट येलो कलर में दिखलाया गया है। भारत भी इसी श्रेणी में आता है। इस कैटेगरी में 36 देश शामिल हैं, जिसमें भारत भी एक देश है। भारत का HCI score 0.49 है। तीसरी कैटेगरी जिसे डार्क ब्लू शेड में दिखलाया गया है, इसमें 0.50 से 0.60 तक स्कोर करने वाले देशों को रखा जाता है। इसमें करीब 41 देश शामिल हैं। इसके बाद चौथी कैटेगरी में 0.60 से 0.70 तक स्कोर करने वाले देशों को रखा गया है, जिसे डार्क ग्रे कलर में दिखलाया गया है। इसमें करीब 37 देश शामिल हैं। इसके बाद पांचवी कैटेगरी में 0.70 से 0.80 तक स्कोर करने वाले देशों को रखा जाता है, जिसे ग्रीन कलर के एक हल्के शेड में दिखलाया गया है। इसमें करीब 28 देश शामिल हैं।
छठी कैटेगरी में उन देशों को रखा गया है जो 0.80 से ऊपर Rank करते हैं, 0.80 से ऊपर का Score करते हैं। इन्हें लाइट ग्रे शेड में दिखलाया गया है। इसमें करीब आठ देश शामिल हैं। Human capital index में एक सौ चौहत्तर देशों की सूची है, जिसमें भारत 0.49 Score के साथ 116वें नंबर पर काबिज है। HCI में 0.49 Score करने का मतलब है कि भारत में 2020 में पैदा होने वाला एक बच्चा अपने 18 साल की उम्र में अपनी पूर्ण क्षमता का 49 परसेंट के बराबर ही मात्र प्रोडक्टिव हो सकता है। वह अपनी पूर्ण क्षमता से इक्यावन प्रतिशत कम क्षमता के साथ वो काम करेगा। चलिए अब वीडियो के आखिर में हम उन छहों कंपोनेंट्स को देखते हैं कि उनमें भारत की स्थिति क्या है। तो दोस्तों HCI index जो इन छह कंपोनेंट्स पर आधारित होता है, इसमें पहला कंपोनेंट है probability of survival to age five, या जिसे हम child survival इंडिकेटर भी कहते हैं। भारत में हर एक हज़ार में से 40 बच्चे या कहें कि 100 में से चार बच्चे ऐसे हैं जो अपने पाँच साल की उम्र तक सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट कंपोनेंट है एक्सपेक्टेड ईयर ऑफ स्कूल, जो चार साल से 18 साल के बीच स्कूलिंग की अवधि को बतलाता है। या हम इसे इस तरह से कह सकते हैं कि एक बच्चा चार साल से 18 साल के बीच कितने साल औसतन स्कूल में बिताता है, उसके बारे में बतलाता है। भारत में इसका अनुमान करीब 11.1 साल है। एक बच्चे को चार से 18 साल के बीच अधिकतम 14 साल स्कूल में बिताना चाहिए। भारत में ये 11.1 साल है। Harmonise test score. Harmonise test score में भारत तीन सौ निन्यानबे Score करता है। हार्मोनाइज टेस्ट Score 300 से 625 के बीच इसमें Score किया जा सकता है। भारत का Score तीन सौ निन्यानबे है। यह क्वालिटी ऑफ स्कूल education को दिखलाता है। नेक्स्ट है learning adjusted year of school. यह ई और हार्मोनाइज टेस्ट Score पर आधारित होता है। इसके अनुसार भारत में एक्सपेक्टेड ईयर ऑफ स्कूलिंग मात्र सात दशमलव एक साल है। नेक्स्ट है अडल्ट सर्वाइवल रेट। भारत में पंद्रह साल पूरा करने के बाद तिरासी प्रतिशत लोग साठ साल की उम्र तक सर्वाइव कर पाते हैं। अडल्ट सर्वाइवल रेट यहाँ 0.83 है। हेल्दी ग्रोथ या not stunted rate. Not stunted rate के अनुसार भारत में हर 100 में से 35 बच्चे कुपोषित हैं, यानी स्टंटेड हैं। केवल पैंसठ बच्चे ऐसे हैं जो कुपोषित नहीं हैं, जो नॉट स्टंटेड हैं।
दोस्तों, इन छहों कंपोनेंट्स के आधार पर ओवरऑल HCI score निकाला जाता है। भारत में HCI score 0.49 है और भारत दुनिया में 116वां स्थान रखता है। 2018 में भारत की रैंकिंग 114 हुआ करती थी। भारत में HCI score हालांकि पहले से बेहतर हुआ है, पर दूसरे देश भारत के मुकाबले HCI में अधिक बेहतर प्रदर्शन कर रहे हैं, इसलिए भारत का स्कोर ज़्यादा होने के बावजूद उसकी रैंकिंग घटी है। भारत में Human Capital की स्थिति अपने पड़ोसी देशों के मुकाबले बहुत ख़राब है। पड़ोसी देश नेपाल का HCI score हमसे अधिक है। श्रीलंका, मलेशिया, थाईलैंड, इनसे तो हम बहुत पीछे हैं। चलिए अब पाकिस्तान और चाइना की रैंकिंग को भी देख लेते हैं, क्योंकि इनके बिना किसी भी तरह का कंपैरिजन हमारे लिए अधूरा है। पाकिस्तान का स्कोर 0.49 है और उसकी रैंकिंग 144 है, जबकि चाइना का स्कोर हमसे कहीं अधिक है, 0.65 है और उसकी रैंकिंग 45 है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि जब भी आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते हैं तो इससे हमें बड़ी प्रेरणा मिलती है नए वीडियो बनाने में। दोस्तों, वीडियो सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।